हमारे पास एक statement है अब body starts from rest and move with constant velocity cover 20 meter in first second distance in second second बाद अब बोल्डेमों ने हमें statement में काया है कि एक body है जो rest पे है कि कि rest वो constant velocity के साथ move करना start करती है और first second में वो 20 meter distance कवर करती है से पाइस सेथ से पास सेथ के साथ सबसे पहले हमसे इस बात जेंग post उझेर से प्रक्राइए कि उनोंने हमें two second डिस्टंस in two secs अधरा वह मैं कर दिस्टंस in second second ठीक है इसको हम solve करते है सबसे पहले तो nth second के लिए कि सी भी second second प्र्स second हम nth second कह सकते है उसके लिए हमने बिस्टेंस मैंट करना होता है उसके लिए कोईजिन होती है Sn इक्वल V I प्लस 1 ओवर 2 A इंटु 2 N माइनस 1 ठीक है अब इसमें हमारे पास acceleration नहीं हमें given दियुई तो सबसे पहले हम acceleration को calculate करेंगे acceleration हम सेकेंड कोईजिन और मोशन यूज करके calculate कर सकते है S is equal to V I T प्लस 1 ओवर 2 A T स्केर ठीक है अब जैसा के initial loss to 0 है तो ये factor कट हो जाएगा S is equal to 1 ओवर 2 A T स्केर बढ़ जाएगा हमारे पास ठीक है अब S हमारे पास 20 मिटर 1 ओवर 2 और acceleration ऐसे आजाएगा time हमारे पास 1 second है ठीक है आप 20 multiply by 2 और 1 ऐसे हो जाएगा acceleration हमारे पास आजाएगा 40 माइटर पर सेकेंड स्केर ठीक है ये हमारे पास acceleration आगया अब इस acceleration को हम इस equation में पूट करेंगे है हमारे पास answer आजाएगा इसको पूट करते है s n equal 3i plus 1 over 2 एक जगा आजाएगा 40 meter per second scale और 2 n n हमारे पास second है ठीक है n हमने लेना है जो हमने जितने भी second पूछे होंगे न उसको हमने nth की value ले लेना है ठीक है अब n हमें 2 है तो हमारे पास लेदर आजाएगा 2 minus 1 ठीक है अब जैसा कि इनिशिल दोस्टी 0 यह कट हो जाएगा फेक्टर 2, 20 ठीक है 20 और 2 to the 4 4 minus 1 3 हमारे पास आजाएगा 23, 60 60 meter हमारे पास second distance answer आजाएगा यह हमारे पास second second पे जो body start रही थी उसका distance है वो 60 meter है जो Charlie option है thank you